नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बातचीत करते हैं। राठौड़ साहब, आप लगातार मीटिंग्स में बिजी हैं और आपके सामने तीन बड़ी मीटिंग है। राजनाथ सिंह आ रहे हैं, अमित शाह आ रहे हैं, जेपी नड्डा आ रहे हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस कहती है कि नरेंद्र मोदी जी की सभा हुई, Dotasra ने कल बयान दिया कि जिसमें जो दावा किया गया उसकी 15% भी भीड़ नहीं है।
मैं समझता हूं कि शायद नज़रों में दोष पैदा हो गया, नेत्र दोष पैदा हो गया, किसी अच्छे आई स्पेशलिस्ट को दिखाए तो ज़्यादा ठीक है। और नरेंद्र मोदी जी दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता है और उनकी जो सभा हुई थी उसका आंकलन लोग कहते हैं कि अब तक अजमेर संभाग की सबसे बड़ी सभा है। और अभी भारतीय जनता पार्टी के हमारे केंद्रीय नेतृत्व के लोग अलग अलग कार्यक्रम में आएंगी। हमारी जो अपेक्षाएं रहती है, हम जिन आम आदमी को नहीं करके उन लोगों को बुलाते हैं जो भारतीय जनता पार्टी के दायित्ववान लोग हैं, जितनी संख्या निर्धारित करते हैं उससे अधिक ही लोग आते हैं।
आप पहले भी यहाँ लगातार आते थे, बीजेपी में बैठकों में मैं आपको अक्सर देखता था, लेकिन अब आपका प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी बने हैं, उसके बाद भी आप आ रहे हैं। ऐसे में पीसीसी चीफ आपको लेकर बयान देते हैं, वो कहते हैं कि सीपी जोशी नहीं भाजपा के अध्यक्ष आप हैं, कहते हैं फैसले भी आप कर रहे हैं, घोषणा आप कर रहे हैं, आखिर माजरा क्या है?
देखिए, उनके कहने से कुछ नहीं होता। सामूहिक नेतृत्व है हमारा। ये हमारे अध्यक्ष जी की सहृदयता है कि जब कभी भी वो यहाँ नहीं रहते हैं तो हमें अधिकृत करते हैं कि हम उनकी तरफ से अमुक अमुक बातों को मीडिया के द्वारा जनता तक लेकर जाएं। वो उन्होंने जब भी अधिकृत किया है, हमने उनकी अधिकृत वाणी को आगे पहुंचाया है और आगे भी करते रहेंगे।
एक और सवाल है, आप जब उपनेता प्रतिपक्ष थे और नेता प्रतिपक्ष कटारिया साहब थे तो आप दोनों होते थे, अब उपनेता प्रतिपक्ष सतीश पूनिया है, वो बहुत कम नजर आते हैं जिस लिहाज से आप होते हो यहाँ पर, और वसुंधरा जी तो आती ही नहीं है इन दिनों, बिल्कुल एक दो बार कार्यक्रमों में आई होगी या कोर कमेटी की बैठकों में आई होंगी।
वसुंधरा जी, आपको मालूम है कि नवरात्रा, गुप्त नवरात्रा में दतिया में विराजती है, इसलिए उनकी अनुपस्थिति कोई बड़ी बात नहीं। हमेशा मैं कई वर्षों से देख रहा हूँ, सतीश जी हर कार्यक्रम में थे। अभी नवलगढ़ में मेरे साथ बड़ी सभा में थे और कौन सी ऐसी सभा है जिसमें सतीश जी नहीं है। वो अपनी विधानसभा को भी संभालते हैं और पूरे राजस्थान को संभालते हैं, पूरे राजस्थान के नेता हैं।
लेकिन एक और महत्वपूर्ण बात है, आपको लेकर ही लगातार प्रहार क्यों करते हैं? क्या उन्हें लगता है कि आप बीजेपी में उभरते हुए तेजी से एक बड़े लीडर बनने जा रहे हैं?
वो मेरे मित्र हैं, मित्र को मित्र की चिंता करनी चाहिए और मैं बहुत चिंतातुर हूँ कि अब आगे आने वाले समय में उनकी राह में जितने कांटे मैं देख रहा हूँ, मुझे भी उनकी चिंता है, इसलिए वो मेरी चिंता करते रहते हैं, इसलिए कोई बुरी बात नहीं।
एक और सवाल, क्या आप मानते हैं कि अब जो नई टीम बनेगी, क्योंकि आप नेतृत्व से फैसले करते हैं, जो भी फैसले होते हैं आप भी बैठते हैं, सीपी जोशी भी आपके साथ होते हैं और उनके अलावा चंद्रशेखर भी होते हैं, सतीश जी भी होते हैं, अरुण सिंह जी से भी आप चर्चा करते हैं, तो क्या पुराने चेहरों को ही रिपीट करने का रहेगा या फिर कुछ नए लोगों को, ऊर्जावान लोगों को मौका मिलेगा?
इसका कहने का मुझे अधिकार नहीं है।
ये प्रोगेटिव है हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी का, वो जिनको भी शामिल करेंगे, अच्छे लोगों को शामिल करेंगे।
लेकिन युवा लोग हैं, वो भी इंतजार करते हैं कई लोग कि हमें मौका दिया।
मैं समझता हूं कि हमारे प्रदेश अध्यक्ष से कौन युवा होगा, जब जिस पूरी पार्टी का अगुवाई नौजवान हो, फिर नौजवानों का प्रतिनिधित्व वो कर रहे हैं।
लेकिन आपने राजस्थान की राजनीति को करीब से देखा है बहुत। अगर राजस्थान की राजनीति में देखें तो भाजपा में आपको बहुत बड़ा पॉलिटिशियन माना जाता है, तो ऐसे में आप सलाह नहीं देंगे कि ये चेहरे मुफीद हो सकते हैं, अच्छे हो सकते हैं?
जो भी बात वो करेंगे विचार विमर्श करके ही करते हैं, इसलिए अच्छी अच्छी टीम आएगी, अच्छा निर्णय होगा।
तो नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore से खास बातचीत की है first india news ने, कई उन सवालों को लेकर जिनके जवाब जानना जरूरी था।